नमश्कार स्वागत हैं आपका मेरे संपल और्गनिक गार्डेर में आज है फिफ्ट नुवेंबर और आज मैं आपसे बात करूंगी गुड हल के बारे में गुड हल के में मिली बग बहुत जादा लगते हैं इसके साथे साथ इसमें एक प्रॉब्लम यह भी आती है कि जो बहुत आसान बहुत ही ज्यादा आसान तरीका बताऊंगी पूरे अपडेट के साथ तो एक अपडेट तो आज आपको मैं यह दे रही हूं कि देखे यह वाला जो प्लांट है यह बिलकुल रूट बाउंड हो चुका था इसको मैंने 17 अगस्त को दो महीनेस जादा हो गया ह और रूट बाउंड प्लांट आपके साथ शेयर भी किया था तो चलिए अब आपको मैं बताती हूं कि मैंने गुडहल में जैसे की मिलीबग लग रहे थे तो उसके लिए मैंने कौन सा उपाई किया और बहुत ही जादा आसान तो देखे यह जो है एक महीने पहले का यह अज गुडहल में बतायास कूआ है की मेरा प्लांट मैंने रिपोर्ट किया था होता क्या है कि कोई भी ब्लांट गोडहल में लुज भी जब भी नईनई ग्रोश शुरू होती है टिप के पास आप देखेंगे वहीं पर आपको मिलीबग सब्सक्राण यहां पेज चीटियां बहुत घूम रही थी तो जो चीटियां होती है वो मिली बग की वेस्ट के लिए याती है तो बस चीटियां मुझे देखी तो लगा कि यहां पर जरूर कुछ ना कुछ गरबड है और एक बात और बताओं जब भी यह मिली बग लगते हैं ज्यादा तर होता है कि व हही पर लगते हैं तो यह बिल्कुर शुरूआत की है यह सारी न Peace Rahman's यही पर लग रहे हैं तो बहुत ज़्यादा मैं आसान तरीका को बता रही हो मैं कुछ नहीं कर रहा है नर्मल मैं जो अभी कर रही हैं, इस टाइम में जो कर रही हैं, एक दम नर्मल पानी लीजे एक bottle में, spray bottle में ले लिजे, जिसमें आपके पास जो हो और उससे बहुत अच्छी तरीके से थोड़ा सा pressure से इसके उपर आप wash कर देजे, देखे मैं pipe से तो अगर आप पानी नहीं डालती हूँ अगर आप आप से पाने डालेंगे तो क्या होगा कि वो पानी पत्यों प्रब्लूम दो कम और गंबले में ज्यादा भरेगा इसे कि आहिए वेश्चंफित विंटर आने वाला है हम इतना ज्यादा तो थोड़े होंगे तो वो तो अपने आपी प्रेशर से गिर जाएंगे और अगर थोड़ा सा ज्यादा होंगे तो आप थोड़ा सा कोई एक टूथ प्रश बेकार आपके आप पढ़ा हो उससे थोड़ा सा आप हाथ से इसको साफ कर दीजे बस कुछ नहीं करना है सिर्फ आप स्प्रेय कर रहे हो आप बहुत जादा उसमें पानी कहीं नहीं डाल रहे हैं कि मिट्टी में जा रहा हो इस तरीके से आप जब वाश करोगे तो अपने आप सब साफ हो जाएंगे एक चीज तो यह हो गई यही चीज होती है जब कलियां जब बनने लगती है तो कलियों अब आपको आगे वीडियो में बता दूँगी अभी तो यह तो सिर्फ साधे पानी से ही हट जाते हैं इनके लिए मैं कुछ नहीं कर देगा और यह काम में कर रहे हूं इक ताम में कर रहे हूं जिस सुबह सुबह का समय है तो जिसे ज्यादा थोड़ा बहुत पानी होगा तो वो क्या होगा कि सुख जाएगा दिन फार में तो देखें दोस्तों अब यह है करीब एक महने बात कर रिजर्ट है और ऐसा नहीं होता है कि हमने एक बार साफ कर दिया गोडेल में तो दुबारा से मिल बग नहीं आएगा तो जब एक महने पहले मैंने आपको दिखाया और अब आपको यह मैं दिखा रही हूँ, इस तरीके से, पस इसके लावा मैं कुछ नहीं करती हूँ, इसके बीच में ऐसा कुछ नहीं वाला है, लेकिन जब कभी भी उस जगह पे फूल आने वाला होता है, कलिया आने वाली होती है, यह प्रॉब्लम 90% ऐसा होता है कि तभी ह होता है, जिस जगह पे फूल, होता क्या है, अगर हम पहले से नहीं साफ करते हैं, तो बड्स के अंदर, कलियों के अंदर, मिली बग या एफिट्स जो होती है, जो ब्लैक वाले एफिट्स होते हैं, वो चले जाते हैं, तो चले आपको मैं बस अब यह बता देती हूँ, कि जब एफिट्स के लिए हम क्या करें, तो कुछ भी नहीं, यह देखी कुछ ड्रॉप्स जो है, यह मैंने मेरा है, मैंने वो ले लिया है, कुछ ड्रॉप लेना है, मतब चार, पांच, छे, सिक्स कर एक ड्रॉप्स लेके, वन लीटर पानी में, आप हैंड वाश है, कुछ इसे के साम का उम सूर्य करनी के पहले करना, इसान को सूरिया निकलने के बाद, सूर्यास्त के बाद, पेहले सूर्यास्त के बाद, ज्यादा अच्छा होता है क्योंकि सूर्य जब निकलता है तो उसके बाद फिर इस सारी चीज़े उड़ जाती है तो इस तरीके से आप अब देखे जैसे अभी आप लोगों ने गुलदाओदी लगा रहे होंगे विंटर का टाइम है जैसे ही आप गुलदाओदी होता है जब कली आने वाले होती है जदा तर ऐसा ही होता है मैं जदा तर बोल नहीं हो बोल यह नहीं बोल नहीं हो कि हमेशा ऐसा होता है तो पस यह बहुत आसान तरीका है इसमें कोई भी पेस्टिसाइट का मैने यूज नहीं किया है कुछ भी नहीं किया है हां जैसे कि यही चीज बोने पाराने लगे न, यहीं चीज मैं किसी बहते हैं अब बहुत कर दे हैं इक है अब मुक्ति आपक आयरे पेस्टिसाइड तो बस बना रह रहा हैं इसके पीछे हैं जैसे पोड़ा है तो इसके पीछे भी छोटे-छोटे से कीड़े लगने लगें जैसे ही क्रोथ होती है वैसे शुरू हो जाए तो यह सब तो मैंने यूज़ करती प्रेन वाटर से नहीं चलता काम फिर यह जैसे देखिए मैंने एक और गेरी का भी पनाया हुआ है अब यह तीन-चार दिन में कभी कोई मिलीबग लगे गाई नी और मैं आपको हमेशा अपने गार्डन में दिखा दू यह चले दोस्तों आपको चल चलता मैं आप यह दिखा दू यह देखिए मैंने कुल वह जो अभी इस पर प्रूनिंग की थी और इसमें ग्रोश शुरू हो गई इस वाले गुलाब अब हल्दी भी मैंने लगा दी चले दानिमात